स्वागत है आपका India ki Baat में। मैं Abhisar Sharma, मेरे साथ हैं भाषा और Urmilesh, और आज तीन मुद्दों की चर्चा हम करने जा रहे हैं। मुद्दा नंबर एक, Rahul Gandhi का घर निकाला, मगर दूसरी तरफ प्रधानमंत्री के महिमा मंडन का टूल किट। मुद्दा नंबर दो, Rahul Gandhi को जिस तरह से घर निकाला गया है, संसद की सदस्यता खारिज हुई है, इस पर अमेरिका और Germany की प्रतिक्रिया आई है, BJP बुरी तरह से बौखला गई है। और मुद्दा नंबर तीन, जस्टिस जोसेफ ने Maharashtra में जिस तरह से धार्मिक उन्माद फैलाने की कोशिश की जा रही है, उस पर Maharashtra सरकार को आड़े हाथों लेते हुए उसे इंपोर्टेंट बताया। अगर इसका आप हिंदी में अनुवाद करें तो नपुंसक भी हो सकता है, शक्तिहीन भी हो सकता है, और बहुत ही तल्ख टिप्पणी नफरती भाषणों पर सरकार ने भी उसमें पलटवार किया है। ये तमाम मुद्दे होंगे, मगर शुरुआत हम करना चाहेंगे Rahul Gandhi से। जी हां, पिछली बार India ki Baat में हमने चर्चा की थी कि किस तरह से उनकी संसद की सदस्यता खारिज हो गई, और उसके बाद जो खबर आई वो ये कि उन्हें कहा गया कि भाई 22 अप्रैल तक आप घर से खाली हो जाएं, घर से बाहर हो जाएं। और साथ ही साथ प्रधानमंत्री Narendra Modi का महिमा मंडन करने की कोई कसर नहीं छोड़ी जा रही है। एक मादा चीता चार शावकों को जन्म देता है तो वो भी प्रधानमंत्री की परिकल्पना का परिणाम है। इसके अलावा आपको याद होगा वो नई संसद जाते हैं तो सारे जो पालतू पत्रकार हैं ट्वीट करते हैं, औचक यात्रा, सरप्राइज विजिट। तो क्या है इस खबर का पंच? शुरुआत हम करना चाहेंगे Urmilesh से।
देखिए अभिसार, मैं समझता हूं कि इस पूरे घटनाक्रम में Rahul Gandhi के प्रति जो उनकी भारत जोड़ो यात्रा थी उसके बाद, I mean उसमें तो गुडविल उनके लिए बना ही था, इस घटना से उनके प्रति सहानुभूति का एक तरह से जबरदस्त एक लहर पैदा हुई है, इसमें कोई दो राय नहीं है। ऐसे लोगों को भी जो प्रो BJP थे या जो मोदी जी के समर्थक माने जाते थे मध्य वर्ग में, उनको भी लगता है कि यार ये तो बहुत ज़्यादती है। और दूसरी बात कि इस बीच कर्नाटक का चुनाव आ गया। अब कर्नाटक के चुनाव में अगर नतीजे पक्ष में गए Congress के, जिसके चांसेज बताए जा रहे हैं, तो ये टर्निंग पॉइंट हो सकता है इंडिया की politics में, खासकर 2024 के बरक्स।
भाषा, आप बताइए क्या है इस खबर का पंच?
देखिए अभिसार, मुझे तो बिल्कुल साफ दिखाई दे रहा है कि एक तरह से ये सी-सॉ का खेल चल रहा है, जैसे बच्चे खेलते हैं ना पार्क में, एक नीचे और एक ऊपर, और ये बहुत सुनियोजित ढंग से है जितना तेज Rahul Gandhi पर हमला होता है, उतनी ही तेजी से और शिद्दत से पूरी योजना के साथ मोदी जी की छवि को और अधिक चमकाने की कवायद होती है, टूल किट इस्तेमाल होता है, जिसका जिक्र आपने किया, चाहे वो चीते बच्चे पैदा करें या मोदी जी नई संसद देखना चाहने चाहें। तो मुझे लगता है ये जो खेल चल रहा है यह बता रहा है कि राहुल गांधी की जो लोकप्रियता है उससे भाजपा अंदर तक बौखलाई हुई है और कोई कसर, कोई मौका छोड़ना नहीं चाहती है। अभिसार, क्या है इस पे आपका पंच?
इस मुद्दे पर मेरा पंच यह है कि लोगों के जहन में सवाल होगा कि क्या मोदी सरकार पीछे हटेगी? बिल्कुल नहीं, उल्टा आने वाले दिनों में बहुत उग्र होने वाले हैं, क्योंकि प्रधानमंत्री मोदी के आसपास जो उनका थिंक टैंक है, उनका यह मानना है कि उनका जो कोर वोटर है, उनका जो समर्थक है, वो और ज्यादा ऊर्जावान होगा, प्रेरित होगा अगर विपक्ष पर इस तरह के हमले किए जाते रहेंगे तो ये हमले बंद नहीं होने वाले हैं और ये और भी ज्यादा बढ़ने वाले हैं। खबर को आगे बढ़ाते हैं। मेरे ख्याल से कितनी हास्यास्पद बात है भाषा कि अब तो भगौड़े जो हैं वो राहुल गांधी पर केस कर रहे हैं। Lalit Modi, Lalit Modi जो है वो राहुल गांधी पर ब्रिटेन में केस करने की बात कर रहा है। मैं ये समझना चाहता हूं कि मोदी सरकार के दिमाग में क्या चल रहा है। पहली बात, वो हमला करते हैं Lalit Modi, Nirav Modi पर, आप उसे बैकवर्ड इशू से बार-बार जोड़ रहे हैं, हाँ कि ये ओबीसी का अपमान है। अब Lalit Modi जिनके बहुत ही करीबी ताल्लुकात भाजपा के नेताओं से रहे हैं, चाहे वो वसुंधरा राजे हों या स्वर्गीय सुषमा स्वराज हों, और उनकी बेटी तो अब पार्टी में है, तो ये क्या चल रहा है इस पॉलिटिकल पार्टी के जहन में?
जी
क्या इन्हें इस, इसका एक ब्लोबैक नहीं दिखाई दे रहा है?
देखिए, मुझे लग रहा है कि इनके दिमाग में ये बिल्कुल एक एजेंडा फिक्स है। इन्हें लग रहा है हर तरफ से राहुल गांधी पर निशाना साधना है, अनगिनत सोर्सेस से तीर चलाने हैं, निशाना सिर्फ और सिर्फ राहुल गांधी को रखना है। इससे इनको फायदा है। इससे इनको फायदा ये है कि जिस तरह की इन्होंने नफरती ब्रिगेड पूरे देश भर में पैदा की है, वह टीम छोटी मोटी नहीं है अभिसार, वो टीम हमें हर मौके पे दिखती है, रामनवमी पे दिखती है, उससे पहले तमाम उत्सवों पे दिखती है, हर समय जो सिर्फ ऐसे भगवा डालकर सड़क पर उतरते लोग हैं ना, उनको लगता है कि बिल्कुल सही किया।
हम्म। हम्म।
वो बदले की मानसिकता में उन्होंने भारतीय नागरिकों के एक सेक्शन को, और दुख की बात है कि युवा सेक्शन को खड़ा कर दिया है, और ये उससे बहुत खुश होते, देखो क्या सबक सिखाया।
हम्म। हम्म।
तो जो सबक सिखाने वाली मानसिकता है, और उसमें मुझे लगता है कि अब ये चाह रहे हैं कि अंतर्राष्ट्रीय ढंग से, क्योंकि उन्हें बहुत चिंता है कि राहुल गांधी का भाषण जब बाहर देते हैं तो इतने लोग सुनते हैं, बड़े ध्यान से उस पर चर्चा होती है।
हम्म। हम्म। हम्म।
इसलिए इनको लग रहा है कि वहां पर भी करेंगे, यहां पर भी करेंगे। ओबीसी वाला मामला तो इनका बहुत ज्यादा प्रभावी होता दिखाई नहीं दे रहा है, क्योंकि मोदी जी को और Lalit Modi और Nirav Modi जी को ओबीसी मानने के लिए ओबीसी वाला सेक्शन तैयार नहीं है गुजरात से बाहर।
हम्म। जी। हम्म।
तो उस लिहाज से मुझे लगता है इनके दिमाग में है जितने भी आपके पास तीर हैं वो सारे के सारे आप इस्तेमाल कर लीजिए और राहुल गांधी को रोक के रखिए।
ठीक है, ठीक है, चलिए Urmilesh जी, Urmilesh जी, ये बात तय है, उनकी जो उनकी जो रणनीति वो ये है कि भाई प्रधानमंत्री की इमेज दी जाए कि एक अकेला सब पर भारी, और ये दरअसल प्रधानमंत्री और BJP जो है करप्शन की लड़ाई लड़ रही है, इसलिए तेजस्वी पर निशाना है, इसलिए राहुल पर निशाना है, और रौंद दिया जाएगा इनको।
कर्नाटक चुनाव से पहले उनको थामना है।
मगर समानांतर तौर पर जनता के सामने जो पूरा अडानी प्रकरण पर, पर इस सरकार का जो रवैया है, भ्रष्टाचारी नेताओं को लेकर जो रवैया रहा है, जो इस सर, पार्टी में आ जाते हैं तो वॉशिंग मशीन से धुल जाते हैं, ममता बनर्जी ने कितने खूबसूरत अंदाज में उसे बयां किया था। तो क्या इस सरकार के जहन में हल्का सा भी डर नहीं है कि ये जो प्रोपेगेंडा है वो भारी पड़ जाएगा, कि वो पूरी तरह से इस पे फोकस्ड होकर हमला कर रहे हैं?
देखिए, हो ये रहा है कि जो आ, भारत में जो एक उसके नक्शे को अगर आप देखिए तो एक डिवीज़न है बहुत क्लियर कट, राजनीतिक वैचारिक सोच का जो लेवल है लोगों का, उसमें साउथ इंडिया अलग ढंग से सोचता है और नॉर्थ इंडिया बिल्कुल अलग।
हम्म
नॉर्थ इंडिया में जो हिंदी हार्टलैंड है वहाँ पे अभी भी जो हिंदुत्व की विचारधारा है, जो भारतीय जनता पार्टी है, जो आरएसएस है, उसकी जो पहुंच है या उसकी जो सघनता है समर्थन की, वो बहुत ज़्यादा है किसी और पार्टी के मुकाबले।
हम्म
और सबसे बड़ी पार्टी अगर लोग
और वो सपोर्टर जो है कंसोलिडेटेड है, पूरी तरह से एक फोकस्ड है।
एग्जैक्टली, और इसमें केवल और इसमें केवल अपर कास्ट हिंदू नहीं है, ये याद रखिए, इसमें मिडिल क्लास मध्यवर्ती जातियां हैं, यहाँ तक कि दलित समाज में भी उनकी पैठ है।
हाँ हम्म बिल्कुल। हम्म
मुस्लिम समाज को छोड़ दिया जाए तो लगभग जो हिंदू मिडिल क्लास है, हिंदू दलित है, हिंदू ओबीसी है, उसमें भी उसकी पहुंच है।
ओबीसी है। हम्म
और सिर्फ और सिर्फ जो करप्शन का इशू है भारत में, वो आज़ादी के बाद सबसे एक डोमिनेंट इसका रोल रहा है। आप देखिए करप्शन पर न जाने कितनी बार चुनाव लड़े गए।
हम्म
आज भी इस देश की जनता को लगता है कि करप्शन राजनीतिक तौर पर लड़के के खत्म किया जा सकता है, जबकि करप्शन जो है एक सिस्टमेटिक इशू है, यानी सिस्टम को जब तक आप नहीं बदलते तब तक करप्शन को दो चार नेताओं को या दो चार अफसरों को दंडित करके आप खत्म नहीं कर सकते।
हाँ। हम्म
It's a system, अगर सिस्टम नहीं बदलते आप तो आप करप्शन को नहीं खत्म कर सकते।
हम्म
तो मुझे लगता है कि मोदी जी और उनकी पार्टी ने इस मोर्चे पर अपोजिशन को काउंटर किया है। आप भले देखें ना, केवल मीडिया का इसमें रोल नहीं है, इसमें संगठन का भी रोल है आरएसएस के।
हम्म
मीडिया तो मैसिव उनके साथ खड़ा है, मैसिव सपोर्ट के साथ। इसमें जरूरत इस बात की है कि विपक्ष जो है जनता के बीच में जन जो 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 ग्रास रूट लेवल पर जाए और वहां पर बड़ा मोबिलाइजेशन करे, जो अभी तक हिंदी हार्टलैंड में कुछ एक रीजन्स को
हम्म।
अभी
एक तो एक तो
छोड़कर दिखाई
सर मैं
भाषा हाँ
नहीं देता।
अभी सर मैं Urmilesh जी की एक बात से सहमत नहीं हूं कि पूरा उत्तर भारत, आप पूरा उत्तर भारत थाली में निकालकर उनको परोस नहीं सकते क्योंकि जनता ने नहीं परोसा है।
हाँ। हम्म। हम्म।
उत्तर भारत में ही बिहार आता है, बिहार में भारतीय जनता पार्टी को मुश्किलें हैं, सत्ता में पहली बार उनको नुकसान उठाना पड़ा, नीतीश जी इधर से इधर आए।
हम्म। हम्म।
दूसरा है राजस्थान है, तीसरा है छत्तीसगढ़ है, पश्चिम बंगाल को भी हम उधर ही मांग लेंगे और उड़ीसा में भी उस तरह से भाजपा का जो सांप्रदायिक ध्रुवीकरण है वो हमें कारगर होता नहीं दिखाई दे रहा।
हम्म। हम्म।
और अभी हमने देखा हिमाचल में किस तरह से सरकार में भी तब्दीली आई है।
हम्म।
तो यानी कि पूरे के पूरा जो नॉर्थ बेल्ट है या जिसे आप काउ बेल्ट कहते हैं या हिंदी भाषी इलाका बोलते हैं, वो सारा का सारा, यहां तक कि मैं कहूंगी कि Maharashtra भी, Maharashtra किस तरह से उन्होंने सरकार बनाई, चुनौती बहुत तगड़ी है।
हम्म। हम्म।
यहां पर चुनौती यह है कि जो बुलडोजर राजनीति है भारतीय जनता पार्टी की, जो बुलडोजर राजनीति मीडिया पर हावी होकर मोदी जी का महिमा मंडन करती है, अवधारणा को फैलाती है, वो तो निश्चित तौर पर है, लेकिन सारा का सारा उत्तर भारत उन्हीं के साथ खड़ा हुआ है।
हम्म। हम्म।
इस बात में कम से कम अभी तक, जब तक इन राज्यों को भी लोग खो नहीं देते हैं, तब तक हमें ये नहीं मानना चाहिए कि सब जगह हो गया।
हम्म। ठीक है।
लेकिन नफरती एजेंडा बहुत तेजी से, बहुत कारगर ढंग से सुनियोजित मशीनरी के जरिए यहां इंप्लीमेंट हो रहा है और इसी में मुझे लगता है कि इसीलिए शायद सबसे ज्यादा हमला Rahul Gandhi पे आज के दौर में हो रहा है, क्योंकि इन राज्यों में चुनाव होने हैं।
हम्म। ठीक है। मैं ठीक है, मैं एक, एक सवाल आप दोनों से पूछना चाहूंगा, आपसे शुरुआत करता हूं Urmilesh जी कि जिस तरह से प्रधानमंत्री का महिमा मंडन किया जाता है, कभी-कभी वो बहुत हास्यास्पद हो जाता है। बताइए ना, चीते ने चार शावकों को जन्म दिया, गिरिराज सिंह ट्वीट कर रहे हैं कि प्रधानमंत्री की परिकल्पना का नतीजा है उस पर।
पहले पन्ने पे खबर छप रही है सारे अखबारों में।
हाँ, और मनोज झा जो है उस पर तंज भी बहुत अच्छा कसते हैं कि भैया संभल के बोलिए, आप क्या बोलना चाह रहे हैं। मतलब ये हास्यास्पद हो गया है, अब हास्यास्पद हो गया है। मैं ये समझना चाहता हूं कि वो जो एक एक कहानी है ना, the emperor has no clothes, ये क्या बिल्कुल वही होता दिखाई दे रहा है? यानी कि राजा को नहीं पता कि वो निर्वस्त्र हो चुके हैं और इस तरह का प्रोपेगेंडा, बेहुदा प्रोपेगेंडा चल रहा है, कल्पना से भी विचित्र प्रोपेगेंडा चल रहा है। क्या हो गया इसमें यहां पर?
देखिए, बहुत ये सोशियोलॉजिकली अगर देखा जाए इस फेनोमेनन को तो ये बहुत दिलचस्प मामला है।
हाँ।
नब्बे के दशक के पहले अगर भारतीय समाज में खासकर इसी क्षेत्र की, जिस हिंदी हार्टलैंड की बात अभी मैं कर रहा था, वहां देखें तो एक बदलाव की आकांक्षा से जुड़ा हुआ एक सामाजिक आंदोलन या उथल पुथल समाज में, आंदोलन भले न हो, एक बेचैनी थी लोगों में और नई एक चेतना का विस्तार या विकास होता दिखाई दे रहा था। लेकिन ये एक बड़ी अजीब बात है कि जैसे ही उदारीकरण का दौर आता है, जैसे ही रिफॉर्म्स का दौर आता है, उल्टी गंगा बहने लगती है, उल्टी धारा बहने लगती है। एक तरफ आपको आधुनिकता दिखाई दे रही है सो कॉल्ड, और दूसरी तरफ अज्ञानता का विस्तार दिखाई दे रहा है, संकीर्णता का विस्तार दिखाई दे रहा है।
हम्म।
और यही वो दौर है जब Congress धराशायी हो रही थी और भारतीय जनता पार्टी उसका, उसको रिप्लेस कर रही थी हिंदी हार्टलैंड में।
हम्म। हम्म।
और
नहीं नहीं, मगर मैं नहीं, जो आप कह रहे हो आधुनिकता की बात, आप जानते हैं सबसे ज्यादा ब्रेन वॉश्ड वही हैं जिन्होंने इस उदारीकरण का सबसे ज्यादा फायदा उठाया है।
फ़ायदा उठाया है।
एग्जैक्टली
इस देश का मिडिल क्लास, जो मिडिल क्लास से अपर मिडिल क्लास हुआ, तो इस इस सबसे ज्यादा ब्रेन वॉश तो ये हैं।
या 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 एग्जैक्टली जी हाँ जी हाँ।
इनके प्रोपेगेंडा मशीनरी का सबसे मजबूत हथियार तो ये है।
हाँ तो तो डेमोक्रेसी जो ग्रास रूट लेवल पर है, जो सबसे ज्यादा वीकेन हुई वो रिफॉर्म्स के दौर के कारण भी हुई।
हाँ।
उसमें रिफॉर्म्स का बहुत बड़ा रोल है, क्योंकि उसने पूरी वैचारिकता को जो उस वक्त 80 के दौर में विकसित हुई थी, खासकर इमरजेंसी के बाद के दौर में, आप देखिए उस समय का मीडिया, उस समय का मीडिया भी आपको डिफरेंट था, जबकि यही कारपोरेट था।
हम्म। हम्म। हम्म।
और, और, और बाद के दिनों में वही मीडिया ने अपना पैंतरा बदल दिया।
ठीक है, ठीक है। भाषा, भाषा मैं मैं आ, मैं वो तस्वीर देख रहा था प्रधानमंत्री की जब वो संसद के अंदर गए। आपने देखा तमाम जो तस्वीरें हैं, कई ऐसी तस्वीरें थीं कि वो खड़े हुए हैं प्रधानमंत्री और पीछे कोई नहीं है, या ना, बिल्कुल एक अकेला सब पर भारी।
सारा सारी संसद। जी।
हर तस्वीर के जरिए वही संदेश देना, एक राजा वाला भाव, सम्राट वाला भाव, यानी कि लोकतंत्र का जितना मजाक उड़ाया जा सके, उपहास उड़ाया, उपहास किया जा सके, रौंदा जा सके, एक एक तस्वीर सामने उभर कर आती है।
हम्म। जी जी जी। हम्म। और देखिए कि वो कब आती है तस्वीर, जब उनके पास उस दिन खबर चलाने के लिए ना नन्हे शावक है जिनको वो चला सके, क्योंकि उससे पहले वो पूरे दिन वो खबर चल चुकी है।
हम्म हम्म
और उसके बाद जो आप कह रहे हैं उससे भी बड़ी बात यह है, वो सीधा सीधा संदेश देना चाह रहे हैं कि हमने विपक्ष के नेता राहुल गांधी को घर से बाहर निकाला, उसकी संसद से सदस्यता खत्म की, और अब देखिए the new emperor is entering into the new parliament.
हम्म ठीक है।
यानी जो नया राजा है, जो नए अवतार में राजा है, वो नई संसद में प्रवेश कर रहे हैं और वो नई संसद इस तरह की है जहां पर उनके अपने मंत्री नहीं हैं, जो इन लोगों का पूरा क...
हम्म
भाई ये अभी तक लोकतंत्र है जहां पर आप एक कलेक्टिव रिप्रेजेंटेशन करते हैं, सामूहिक प्रतिनिधित्व करते हैं, मोदी जी ये भूल जाते हैं।
हम्म हम्म आप जानते हैं भाषा?
लेकिन आप देखिए सारी छवि, सारी छवि में सिर्फ एक व्यक्ति है, वही व्यक्ति सब कुछ कर रहा है और वो पर्दा हटाने आया है।
हाँ ठीक है। मैं मैं आपको एक बात बताना चाहता हूं। कल जैसी ये तस्वीरें आई तो मैं देख रहा था कि पत्रकारों में वो टूल किट जारी हो गया था, सब उसी भाषा में बात कर रहे थे और कुछ ये भी कह रहे थे कि जो गुलामी का प्रतीक था वो खत्म किया जा रहा है, भारत की अस्मिता।
यानी कि इन शर्म आनी चाहिए इन पत्रकारों को, इन्हें पता होना चाहिए इस नई संसद में पत्रकारों का किरदार कम किया जा रहा है। अभी भी सेंट्रल हॉल से शायद पत्रकार अब नहीं जा सकते, छुट्टी हो गई उनकी,
छुट्टी छुट्टी हो गई है सबकी।
जी।
शर्म आनी चाहिए इनको।
प्रेस गैलरी भी बहुत
हाँ
बहुत
सीमित कर दी गई है।
बिल्कुल।
सीमित कर दी गई है।
और और मैं ये कहना चाहता हूं कि ठीक है अंग्रेजों ने उस संसद को बनाया, मगर इस संसद में इतने लॉज बने जिसने इस देश की चरित्र, बिल्कुल, और उसे आप गुलामी का प्रतीक
अरे साहब, हमारी संविधान सभा उसी संसद में बैठी, उसी से
और इतिहास इतिहास को आप मटियामेट करना चाहते हैं।
मानते हैं, शर्म नहीं आती इन पत्रकारों को।
मतलब आप ये है ना जो कहावत है कि अगर आप इतिहास पर गोली चलाएँगे तो भविष्य आप पर तोप चलाएगा।
ठीक है,
मुझे लगता है उस मुहाने पे भारतीय लोकतंत्र को इन पत्रकारों ने खड़ा कर दिया है कि आप अपने इतिहास को खत्म कर दीजिए, सब कुछ वहां
ठीक है, ठीक है,
कुर्सियों का कुर्सियों का रंग भी भगवा बना दिया गया है
पर है।
बिल्कुल।
उसमें।
जी हाँ।
तो चलिए अब हम रुख करते हैं अपने दूसरे मुद्दे का, और दूसरा मुद्दा क्या है? राहुल गांधी को जिस तरह से घर निकाला किया गया, जिस तरह से उन पर अदालत ने जो है फैसला सुनाया, उसके बाद अमेरिका और Germany दोनों की तरफ से प्रतिक्रिया आई और भारतीय जनता पार्टी जो है काफी असहज दिखाई दी। क्या है इस मुद्दे का पंच? भाषा बताएं।
देखिए अभिसार, मेरा मानना है कि किसी भी देश में कोई भी अंदरूनी घटना होती है उसकी प्रतिक्रिया विदेश में होती है, लेकिन यहाँ पर मुझे लगता है कि जो बुनियादी सवाल लोकतंत्र का है, चाहे वो राहुल गांधी लड़ रहे हों या विपक्ष के सारे नेता, उसकी जमीन भारत ही है, भारत ही रहेगी और यहीं से उस संकट का हल निकलेगा। अंतर्राष्ट्रीय कूटनीति में बहुत बड़ा परिवर्तन, इससे फर्क नहीं पड़ता है कि भारत क्या कर रहा है। जी ट्वेंटी का जो पूरा दबदबा भारत का है उस पर बहुत बड़ा परिवर्तन इस घरेलू घटनाक्रम से पड़ना नहीं चाहिए, ये मुझे लगता है। अभिसार, क्या है इस पे आपका पंच?
इस मुद्दे पर मेरा पंच यह है कि आपको भारतीय जनता पार्टी की बौखलाहट की वजह समझनी पड़ेगी, क्योंकि प्रधानमंत्री को विश्व गुरु के तौर पर पेश करने के दो तरीके हैं। पहला तरीका जो है वो अंतर्राष्ट्रीय तौर पर इन देशों के जरिए प्रधानमंत्री की बड़ाई हो। अब ऐसा हो नहीं रहा है। अंतर्राष्ट्रीय अखबार लगातार टिप्पणी कर रहे हैं भारत के लोकतंत्र पर। अमेरिका और Germany की तरफ से जो है ये टिप्पणी आई है। समानांतर तौर पर दूसरा तरीका है एनआरआईज के जरिए मोदी मोदी करवाया जाए, वो तो होता रहेगा, मगर यकीनन विश्व गुरु की छवि को एक करारा झटका जरूर लगा है। Urmilesh जी, क्या है इस मुद्दे का पंच?
देखिए, मैं समझता हूं कि जब मोदी जी सत्ता में आए थे तो कुछ एक साल तक आ, वैश्विक स्तर पर इनकी इमेज बहुत बिल्ड की गई और बहुत कोशिश करके बिल्ड की गई थी, लेकिन उसमें इतना तेजी से इरोजन हुआ है हाल के दिनों में कि न केवल डेमोक्रेसी की रेटिंग हमारी गिरी है, अगर आप ग्लोबल इंडेक्स देखें डेमोक्रेसी का, बल्कि जितने और इंडिकेटर्स हैं सब गिरे हैं। इस घटना पर मैं समझता हूं कि Germany का, अमेरिका का जो रिएक्शन है और यूएन के सेक्रेटरी जनरल के जो स्पोक्स पर्सन है उनका भी जो रिएक्शन है, इससे मिडिल क्लास का एक संजीदा हिस्सा बहुत प्रभावित होगा, चाहे वो देश में रहता हो या विदेश में। इसका असर हमारे व्यापक मिडिल क्लास पर पड़ेगा और ये मैं समझता हूँ BJP के लिए निगेटिव जाएगा।
भाषा, अभी तो अंतर्राष्ट्रीय बिरादरी ने कुछ कहा ही नहीं। अगर आप अमेरिका और Germany दोनों के बयान को देखें तो उन्होंने सिर्फ इतना कहा है कि हमारी निगाह है, मगर उतना कहना भी मेरे ख्याल से इससे पहले बहुत ऐसे कम लम्हे रहे हैं जहां इंटरनल politics पर जो है इस तरह की टिप्पणी है।
जी
क्या भारतीय जनता पार्टी को लगता है कि इसके जरिए वो एक बार फिर एक सहानुभूति का जो है भौकाल बना सकती है प्रधानमंत्री की छवि के आसपास?
जी, क्योंकि मुझे, हाँ, मुझे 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 देख मुझे देखिए, मुझे जो आशंका दिखाई दे रही है, जिस तरह से भारतीय जनता पार्टी ने इस पर अपनी प्रतिक्रिया दी, जिस तरह से सारे के सारे लोग बौखला कर आए, तो मुझे लगता है कि वह इसी को मुद्दा बनाकर प्रधानमंत्री जी को दोबारा से एक विक्टिमहुड में कि हम पर हमला हो रहा है, और इस बार घर से ही नहीं, देखिए हम तो पहले ही कह रहे थे कि राहुल गांधी विदेश गए हैं और विदेश से उन्होंने सहयोग माना, मांगा है, तो वो सारे जो आरोप ये लगाने की कोशिश कर रहे थे उसे एस्टैब्लिश करने के लिए इनके टूल किट तैयार हैं।
हम्म हम्म हम्म
कम से कम भाजपा का जो रिएक्शन है उससे बहुत साफ दिखाई दे रहा है कि उनको लग रहा है कि अभी अंतर्राष्ट्रीय मामला बन रहा है, भारत की छवि अंतर्राष्ट्रीय स्तर पे खराब हो रही है।
हम्म हम्म
यहां पर मुद्दा ये जो बनना चाहिए कि आप लोकतंत्र के साथ क्या कर रहे हैं, आप अडानी जी के साथ क्या कर रहे हैं, आप बाकी जांच के साथ क्या कर रहे हैं। देखिए वो मुद्दा धीरे धीरे गायब हो रहा है। यह बनाम मोदी जी, राष्ट्रवाद और राहुल गांधी और विदेश बनाने की पूरी की पूरी तैयारी में भाजपा दिख रही है, कम से कम उसकी बौखलाहट बता रही है।
हम्म ठीक है। Urmilesh जी, क्या आपको लग रहा है कि प्रधानमंत्री विश्वगुरु सपना जो है वो उनका बिखर गया है? क्योंकि देखिए जी ट्वेंटी में अध्यक्षता मिलती है तो साहब इतनी बड़ी खबर बता दी जाती है कि न जाने क्या हो गया। आप जानते हैं इससे पहले इंडोनेशिया के पास था, आगे भी ऐसे ऐसे देश के पास जा रही है, वो विश्वगुरु नहीं बन जाएंगे। मगर जैसे जैसे अंतर्राष्ट्रीय तौर पर अंतर्राष्ट्रीय अखबार भारतीय लोकतंत्र पर टिप्पणी करेंगे तो क्या आपको लगता है कि इसका असर इंटरनली भारत पर बहुत बुरा पड़ने वाला है और ये और दमन और ज्यादा दबिश के तौर पर सामने उभर कर आएगा जब वो सपना चूर चूर हो जाएगा तब?
देखिए, भारत में जो ओपिनियन मेकर क्लास है वो बेसिकली मिडिल क्लास है और मिडिल क्लास का जो एक हिस्सा है पहले इन चीज़ों से बहुत प्रभावित होता था कि विश्वगुरु की इमेज बन रही है भारत की, मोदी जी उसके कैप्टन हैं इस विश्वगुरु इमेज के प्रोसेस की।
हम्म हम्म
लेकिन आज में, आज के दौर में एक फ़र्क आया है।
हम्म
भाई देखिए, वैसे भी ग्लोबल विलेज आप कहते हैं कि पूरी दुनिया जो है एक गांव की तरह बन, एक एक बिरादराना एक उसमें समझ बनी है या एक तरह की बन गई है। नेतन्याहू को लेकर हाल के दिनों में, अभी अभी कुछ ही दिन पहले भारत के मिडिल क्लास में कितना रिएक्शन आया, सोशल मीडिया पर आप उनके रिएक्शंस को देख लीजिए।
हम्म
आप पाकिस्तान में जो कुछ हो रहा है उस पर कितना रिएक्शन आता है। तो ये कहना कुछ लोगों का, भारतीय जनता पार्टी समर्थकों का, सोशल मीडिया पर या मेन स्ट्रीम मीडिया में या टेलीविजन में, अरे साहब आप विदेश के लोग क्यों हमारे ऊपर रिएक्ट कर रहे हैं, ये मेरा मसला है, हमारा मसला है, ये काम।
हम्म मैं मैं एक चीज पूछना चाहता हूं, इसराइल में जो रिएक्शन हुआ, वहाँ की लोकतंत्र की लाज बचाने के लिए जिस तरह से वहाँ की जनता सड़कों पर उतरी, बेंजामिन नेतन्याहू को पीछे आना पड़ा, और ये वो इसराइल है जो कट्टर राष्ट्रवाद खेलता है, बावजूद इसके जनता रोष लोकतंत्र की लाज बचाने के लिए सड़क पर उतरी। क्या मोदी सरकार को इस बात का डर है कि यहाँ
देखिए, मैं मैं इसीलिए कह रहा था कि मिडिल क्लास का जो एक हिस्सा है, जो ज़्यादा आर्टिकुलेट है, जो ज़्यादा समझदार है, जिस दुनिया, अब जैसे एनआरआईज हमारे हैं बहुत बड़ी संख्या में हैं, तो ठीक है मोदी भक्त एनआरआईज भी हैं, एक सेक्शन है जो मोदी मोदी वहां चिल्लाता है तमाम फंक्शंस में जब जाते हैं, लेकिन याद कीजिए कि प्रोटेस्ट करने वाले भी एनआरआईज हैं, उनकी संख्या भी कम नहीं है, लेकिन मेन स्ट्रीम मीडिया जो यहां जाता है मोदी मोदी करता हुआ, वो उनको नहीं दिखाता है।
हम्म ठीक है, हम्म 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 हम्म
मैं समझता हूं कि मिडिल क्लास का एक हिस्सा भारत में इन चीजों को समझ रहा है, वो नेतन्याहू के खिलाफ लिख रहा है, वो वो पाकिस्तान में जो कुछ हो रहा है उस पर लिख रहा है।
ठीक है,
तो दुनिया के पैमाने पर भारतीय जो हैं इस तरह की बात समझ रहे हैं और मिडिल क्लास पर इसका असर पड़ता दिखाई दे रहा है कि भैया हमारी डेमोक्रेसी ही नहीं खत्म हो रही है, हमारी बदनामी हो रही है, और ये जो बदनामी होगी कुल मिलाकर इन्वेस्टमेंट कम
ठीक है। वही सवाल, वही सवाल आपसे,
जी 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 जी
करेगी।
इसराइल में जो हुआ, क्या मोदी, प्रधानमंत्री मोदी के जहन में डर है कि वो यहां दोहराया जा सकता है? क्योंकि देखिए वहां पर भी, इसराइल में भी वही कट्टर राष्ट्रवाद, फलस्तीनियों के खिलाफ नफरत, ये सब फैक्टर्स वहां पर भी हैं।
जी जी भाई, हाँ भाई देखिए, इजराइल को हम जानते हैं कि वो फिलिस्तीनी पर कहर बर्पा करने को ही अपना राजनीतिक एजेंडा मानता है, उसके अस्तित्व का बुनियादी आधार है।
हम्म
लेकिन यहाँ जो अभिसार मैं बार बार कह रही हूं, खबर कब बनी? जब इजराइल की जनता वहां बेनगवीर के, मतलब बेनगवीर यानी नेतन्याहू एक तरफ है, बेनगवीर जो और ज्यादा दक्षिणपंथी हैं, जो फिलिस्तीनी को इंसान तक मानने को तैयार नहीं होते, उनके द्वारा प्रमोटेड सुप्रीम कोर्ट को दबाने वाला जो कानून है उसके खिलाफ जब उतरते हैं, उतरते कौन है?
हम्म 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 हम्म
इजराइल की जनता उतरती है।
हम्म
बाहर से हम आप जितना भी आकलन कर लें, इजराइल की डेमोग्राफी में चेंज नहीं होता, वही चीज भारत में भी लागू होती है।
ठीक है,
और ये मेरे ख्याल से भारत में सबसे बड़ा डर यही है कि ये जो माहौल बन रहा है, हमें 2004 भी नहीं भूलना चाहिए।
हम्म हम्म
2004 और 2024 में बहुत डिफरेंस है, बहुत अंतर है, लेकिन तब भी 2004 में भी भारतीय जनता पार्टी ने ये नहीं सोचा था कि इस तरह से स्थिति बदल जाएगी।
हम्म ठीक है।
और आज की तारीख में भी उनको डर और बौखलाहट, गुस्सा, तमाम टूल किट को खोल देना बता रहा है कि उन्हें डर है कि कहीं ऐसा ना हो कि मामला ऐसे पलट जाए।
चलिए अब हम रुख करते हैं आज के तीसरे मुद्दे का। Maharashtra में जिस तरह से यात्राएं निकल रही हैं, नफरती भाषण दिए जा रहे हैं, भाजपा के नेता T Raja Singh गली गली जाकर जिस तरह से मुसलमानों के कत्लेआम की अपील और ये तमाम जो मुद्दे हो रहे हैं, इस पर सुप्रीम कोर्ट बेहद नाराज दिखा। जस्टिस जोसेफ ने Maharashtra की सरकार पर कड़ी टिप्पणी की, उसे नपुंसक, शक्तिहीन तक करार दिया, पलटवार किया। सरकार के जो नुमाइंदे थे, सोलिसिटर जनरल तुषार मेहता, वो कहते हैं आप Kerala की तरफ क्यों नहीं देखते, पीएफआई की रैली में एक बच्चा क्या क्या कहता है, ये तमाम चीजें हो रही थी। दो चीजें और थी यहां पर।
जस्टिस जोसेफ के खिलाफ अश्लील प्रोपेगेंडा उसके बाद सोशल मीडिया में हुआ और इससे पहले आपको याद होगा chief justice of India Chandrachud के लिए भी कई सांसदों ने राष्ट्रपति को खत लिखा था कि उन पर भी हमला हो रहा है। क्या है इस मुद्दे का पंच? शुरुआत भाषा आपसे।
देखिए अभिसार, मुझे साफ दिखाई दे रहा है कि जिस तरह से नफरती एजेंट खुलकर घूम रहे हैं और खासतौर से Maharashtra के संदर्भ में, उसमें अगर यह ऑब्जर्वेशन नहीं आया होता तो लोकतंत्र पूरी तरह से गिरता हुआ दिखाई दे रहा था और उसको बचाने का काम जस्टिस जोसेफ ने किया। और उन पर जो हमला है, हमला करने वाले लोग बता रहे हैं कि उनको जो पॉलिटिकल पेट्रोनेज यानी राजनीतिक वरदहस्त हासिल है, वे कितना आज भी बोल सकते हैं सुप्रीम कोर्ट के जज के खिलाफ, रूलिंग के खिलाफ। और सरकार पूरी तरह से खामोश है। चार महीने में पचास से अधिक नफरती रैलियां हुई हैं एक मजहब के खिलाफ। कहां है सरकार? अभिसार, क्या है इस पे आपका पंच?
इस मुद्दे पर मेरा यह पंच है कि क्या आपको समझना पड़ेगा कि हम क्या देख रहे हैं पिछले आठ नौ सालों से इस देश में। जो पत्रकार इस सरकार से सवाल करते हैं उन पर निशाना साधा जाता है, विपक्ष को तमाम केसेस में फंसाकर या तो जेल में डाल दिया जाता है, बदनाम किया जाता है। अब वही हाल जजेस का हो रहा है। जो मिसाल मैंने दी आपके सामने, चाहे जस्टिस चंद्रचूड़ की हो या जस्टिस जोसेफ की हो, यह बहुत ही शर्मनाक है। और शॉकिंग बात यह है कि देश का लॉ मिनिस्टर इस पर पूरी तरह से खामोश रहता है। क्यों? आप बताइए Urmilesh जी, क्या इस मुद्दे पर आपका पंच?
देखिए साहब, इसमें जो ऑब्जर्वेशन है सुप्रीम कोर्ट का, उसमें मैं समझता हूं कि जो राज्य और धर्म के सेपरेशन का जो मसला है, जो आया है, वो बहुत महत्वपूर्ण है। अगर माननीय सुप्रीम कोर्ट और भारत का इलेक्शन कमीशन दोनों इसको फैसले के तौर पे न केवल तब्दील करे बल्कि एग्जीक्यूट करना शुरू कर दे तो भारत की आधी समस्या दूर हो जाएगी, बल्कि मैं तो कहता हूं दो तिहाई समस्या दूर हो जाएगी। और उसमें होगा ये कि जो वर्ण आधारित हमारी सामाजिकता बन गई है और जो अज्ञान आधारित जो हमारी धार्मिकता बन गई है, उसमें काफ़ी हद तक सुधार होगा। भारत एक समावेशी समाज बनने की तरफ आगे बढ़ेगा।
भाषा, जस्टिस नागरत्ना ने इसी सुनवाई के दौरान यह कहा था कि एक जमाना था जब नेहरू भाषण देते थे, अटल जी भाषण देते थे, तो गांव से लोग उन्हें सुनने आते थे क्योंकि उनसे सुनना पसंद भी करते थे।
जी।
उन्होंने यह भी कहा कि आज के नेताओं के पास कुछ कहा नहीं रहने, कहने के लिए कुछ भी नहीं रहा। जाहिर सी बात है, बगैर बोले उन्होंने हमारे तीन महान राजनेताओं पर टिप्पणी कर दी। एक राजनेता जिन्होंने हाल ही में कहा था कि उत्तर प्रदेश के चुनाव 80 बनाम 20 फीसदी हैं, प्रधानमंत्री जो शमशान कब्रिस्तान की बात करते हैं, और Amit Shah जो विपक्षी दलों को आतंकवादी कसाब से जोड़ के देखते हैं।
हाँ, और सावरकर को पहले ही पैदा कर देते हैं।
हाँ, तो कहने का अर्थ यह है कि इससे यह पता चल रहा है कि हमारी न्यायपालिका की कुछ जो ये आवाज आ रही है नफरत के खिलाफ, लोकतंत्र को बचाए रखने को लेकर, ये सरकार किस कदर बौखलाई हुई है।
जी। क्योंकि मुझे लगता है, देखिए ये जो ऑब्जर्वेशन है, काश मेरी बहुत दिली तमन्ना है कि ये ऑब्जर्वेशन हम जजमेंट में भी देखें, यानी फैसलों में भी इन्हें इसी तरह से जज लिख पाएँ और हम सुन पाएँ, उनको देख पाएँ, पढ़ पाएँ।
हम्म
लेकिन ये जो ऑब्जर्वेशन है ये अपने आप में बहुत चीज़ें बता रहा है कि किस खतरनाक स्तर तक सिर्फ नफरत ही नहीं, पॉलिटिकल प्रोसेस पहुंच गया है, राजनीतिक प्रक्रिया कहां पहुंच गई है, किस तरह से नफरती उन्माद के साथ है, किस तरह से हमारी सांसद प्रज्ञा ठाकुर बैठी हुई हैं जो, और अनुराग जी को तो आप याद ही करते रहते हैं, अनुराग ठाकुर जी को।
हम्म। हम्म हम्म हम्म
तो ये जो सारा का सारा माहौल है जहां आप गोली मारने की बात करते हैं देश की संसद में, सड़क पर, और उसके बाद आप किस तरह से अमन और चैन लाएंगे और किस तरह से इन तमाम लोगों को आप विकास की बात करेंगे। देखिए मुझे दिक्कत है कि जस्टिस जोसेफ जब कह रहे हैं वो देश की परवाह करते हुए कह रहे हैं, उन्हें लग रहा है कि देश को और सरकारों को जिन मुद्दों पे काम करना चाहिए उनके बजाय सारी और चीजें हो रही है ना, विकास गायब हो गया है, भ्रष्टाचार मुक्ति गायब हो गई है, बेरोजगारी पर चर्चा बाकी खत्म ही हो गई है, महंगाई गायब हो गई है, देश का बजट बिना चर्चा के, अभिसार बिना चर्चा के पास हो जाता है।
हम्म। आप जानते भाषा, आप जानते हैं जस्टिस जोसेफ पर हमला सिर्फ इनके दो रुपल्ली ट्रोल्स नहीं कर रहे हैं। आपको याद होगा सुनवाई के दौरान सोलिसिटर जनरल तुषार मेहता कितने उग्र होकर कहते हैं कि आप Kerala की बात क्यों नहीं कर रहे हैं।
जी।
तुषार मेहता यह भूल जाते हैं कि जिस पीएफआई की रैली में जिस बच्चे का वो जिक्र करते हुए कहते हैं कि भाई हिंदुओं और ईसाइयों का अंतिम संस्कार होना चाहिए, वो ये भूल जाते हैं कि उस पीएफआई पर आपने पाबंदी लगा दी थी और अगर कोई मुसलमान इस तरह के भड़काऊ भाषण देता है तो आप उन्हें जेल में डाल देते हैं। राजा सिंह घूम रहा है, अपने बेल की कंडीशंस को बार बार उसका वो उल्लंघन कर रहा है, आप उस पर कोई एक्शन नहीं ले रहे हैं।
अरे सारे विधायक नहीं, और Maharashtra में तो आपके मंत्री संतरी बैठे हुए हैं, आपके विधायक बैठे हुए हैं, जो जब सुदर्शन टीवी का जो सो कॉल्ड पत्रकार है वो बिल्कुल अनर्गल प्रलाप, नफरती भाषण दे रहा है, जो पूरी की पूरी तरह से अनकॉन्स्टिट्यूशनल है, गैर संवैधानिक है, तब भी आपकी सरकार कुछ नहीं करती, क्योंकि आपके मंत्री तो मंच पे बैठे हुए हैं जब वो इकोनॉमिक बायकॉट की बात कर रहे हैं।
हम्म। हम्म ऐसा सरकार एक तो कुछ नहीं करती है Urmilesh जी, सरकार कुछ नहीं करती है। आ, दूसरी तरफ उन्हें उन पर निशाना साधा जा रहा है। हमारे जो लॉ मिनिस्टर हैं, वैसे तो वो कई अनर्गल, कई वाहियात बातें अपनी तरफ से कहते रहते हैं। आपने देखा जिस तरह से चीफ जस्टिस ऑफ India पर हमले हुए, राष्ट्रपति को खत लिखना पड़ा हमारे विपक्ष को, विपक्षी सांसदों को, जिस जो अश्लील ट्रेंड चलाया गया जस्टिस जोसेफ के खिलाफ, एक शब्द नहीं। वैसे आप लॉ मिनिस्टर हैं, कम से कम उनके संरक्षण के लिए कुछ तो कहिए। इससे पता चलता है कि यह सब साथ साथ चल रहा है। यह अश्लील प्रोपेगेंडा और लॉ मिनिस्टर की खामोशी, यह सब साथ चल रहा है।
देखिए, इसमें समस्या हो क्या रही है कि हमारे यहाँ जो इलेक्टेड गवर्नमेंट है उसका जो मुखिया है वो इतना पावरफुल हो चुका है कि जितनी कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडीज हैं आ, उनके आगे बिल्कुल वो ख़त्म सी हो गई हैं या बिल्कुल इररिलेवेंट सी हो गई हैं।
हम्म
मैं उदाहरण आपको दूंगा, इसराइल चाहे जितना जिंगोइज्म जिंगोइज्म हो, लेकिन वहाँ अभी हाल में जो प्रेसिडेंट है इसराइल का, वो प्राइम मिनिस्टर को चिट्ठी लिखता है कि आप जुडिशरी के बारे में जो इस तरह का आप ला रहे हैं कानून,
हम्म हम्म हम्म। उनका डिफेंस मिनिस्टर बगावत करता है।
एग्जैक्टली, बगाव उसको हटाया जाता है
उसको निकालना पड़ता है,
हाँ।
और प्रेसिडेंट ऑफ इजराइल लिखता है प्रधानमंत्री को कि आप हरगिज ऐसा ना कीजिए, जनता की बात सुनिए।
उसको हटाना पड़ता है।
हमारे यहां आप कल्पना कर सकते हैं कि कोई पद पर बैठा हुआ आदमी बड़ा बड़ा, मैं नाम नहीं ले रहा हूं,
मैं मैं, मैं एक चीज बोल रहा हूं, एक चीज बोल रहा हूं। हमारे यहां तो मंत्री जब चीता जन्म देता है तो उसका क्रेडिट भी प्रधानमंत्री की परिकल्पना को देते हैं।
एग्जैक्टली, और हमारे यहां कोई बड़ा पदाधिकारी other than the elected executive पद कोई बोलने को तैयार नहीं है। हमारी जो कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडीज हैं, चाहे वो इलेक्शन कमीशन हो, चाहे कोई हो, कोई ये कहने को तैयार नहीं है कि इंडिया का कॉन्स्टिट्यूशन रिलीजन और स्टेट को सेपरेट करता है।
ठीक है। हम्म
आप गाली गलौज करके धार्मिक स्तर पर या कम्युनल स्तर पर आप चुनाव प्रचार नहीं कर सकते, ये कोई कहने को तैयार नहीं है। तो ऐसी स्थिति में सिर्फ ऑब्जर्वेशन से काम नहीं चलेगा, इसमें सुप्रीम कोर्ट, इलेक्शन कमीशन, इनको एग्जीक्यूट करना पड़ेगा प्रावधानों को जो भारत के संविधान के हैं, जो हमारे देश में एक दौर में किया जाता रहा है। और आपको बता दूं बिल्कुल आखिर में कि के आर नारायणन जब प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया थे, उस वक्त भारत के एक बेहद पावरफुल पॉलिटिशियन बाल ठाकरे को छह साल के लिए प्रतिबंधित कर दिया गया था उनकी कम्युनल स्पीच के लिए, और उनको चुनाव में न खड़ा होने का और न चुनाव में प्रोपेगेंडा प्रचार करने का उनको, और यहां तक कि मतदान करने का उनका अधिकार छीन लिया गया था।
हम्म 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 हम्म
तो ऐसा होना चाहिए आज के दौर में, जो हो नहीं रहा है।
हम्म।
जी।
भाषा, अंत में आखिरी सवाल। दरअसल इस सरकार और इनके प्रचार तंत्र को chief justice of India Chandrachud या जस्टिस जोसेफ या जस्टिस नागरत्ना से दिक्कत यह है क्योंकि ये उन जजों से इत्तेफाक रखते हैं जो रिटायरमेंट के तुरंत बाद राज्यसभा चले जाते हैं, ये एनसीएलएटी के अध्यक्ष बन जाते हैं सिर्फ एक महीने में, या
या गवर्नर।
राज्यपाल बन जाते हैं।
आंध्र के राज्यपाल बन जाते हैं।
जी।
तो नजीर कायम ऐसे तीन जजेस ने की है, तो इसलिए जस्टिस जोसेफ और जस्टिस चंद्रचूड़ का रास्ता मुश्किल हो जाता है।
और देखिए जी। हाँ, और मुझे लगता है कि आने वाले दिनों में ये और मुश्किल होगा, जो चुप्पी है, जिस तरह से हमला है इन पर। लेकिन दूसरी तरफ मुझे लगता है अभिसार कि इनके लिए जगह भी बहुत है, क्योंकि अभी भी देश में लोकतंत्र को बचाने वाली ताकतें मुखर हैं और जिंदा हैं।
हम्म हम्म हम्म
ये नहीं कहा जा सकता है कि सब तरफ राज होने के बावजूद, सारी कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडीज इनके पास होने के बावजूद लोग सारे बीन बज रही है और नाच रहे हैं, ऐसा नहीं है।
ठीक है।
शायद यही वजह है कि ये लोग इस तरह से ऑब्जर्वेशन दे पा रहे हैं।
हाँ।
मैं लगता Urmilesh जी की बात में अपनी बात जोड़ती हूँ और मुझे लगता है हम सबको लगता है, ऑब्जर्वेशन से आगे बढ़िए मिलॉर्ड, जजमेंट दीजिए तो बात बने।
ठीक है। हम्म ठीक है, और हम ये उम्मीद कर सकते हैं कि ये फैसले आएंगे और उसका असर देश के लोकतंत्र पर पड़ेगा, सकारात्मक असर पड़ेगा। India ki Baat में बस इतना ही। भाषा, Urmilesh और मुझे Abhisar Sharma को दीजिए इजाजत। नमस्कार।